गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज अपना इस चैप्टर का ये लास्ट पार्ट है और बहुत छोटा ही पार्ट होगा। इसके जो भी सोलह सत्रह पार्ट बने हैं, वो पूरे चैप्टर के हैं, किस हिसाब से कराया आपने पढ़ा है। मजबूरी है हमारी कि आपको इस इस चैप्टर को इस प्रकार से पढ़ाया जा रहा है, वरना इसको बोर्ड पे बहुत अच्छे से समझाते। लेकिन फिर भी आई होप काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिसने इस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझे और बहुत अच्छे अच्छे नंबर भी आए हैं। ठीक है? आज अपन बोर मॉडल की कमियाँ पढ़ेंगे ड्रॉबैक ऑफ़ बोर मॉडल। कल इस, इसके बारे में अपन ने पढ़े थे, इसकी बहुत अच्छाइयाँ पढ़ी थी, इसके कुछ गुण पढ़े थे, लेकिन आज इसकी दोष भी पढ़ेंगे, क्योंकि अब इसको भी चुनौती देने वाले आ गए, क्योंकि इसने रदरफोर्ड को टक्कर दी थी, अब इसको टक्कर देने वाले भी कोई मिल जाता है। तो आज अपना जो टॉपिक है वो यही है कि बोर मॉडल की कमियाँ क्या हैं, ड्रॉबैक ऑफ़ बोर मॉडल, यानी कि इसकी दोष त्रुटि जो भी है, इसमें क्या कमियाँ रह गई। चलो मानते हैं कि बोर मॉडल ने क्या सिद्ध कर दिया। बोर मॉडल ने रदरफोर्ड मॉडल से इतना अच्छा बताया कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो निश्चित त्रिज्या के वर्ताकार पथों में चक्कर लगाते हैं, निम्न ऊर्जा स्तर के अलग होते हैं, उच्च ऊर्जा स्तर के अलग होते हैं, इनका कोणीय संवेग M V R M V R बराबर N H upon two pi का पूर्ण गुणज होता है, ये वो सब। इसने कोषों का नाम दे दिया के एल एम एन ओ, ऐसे इसने बहुत कुछ अच्छे से बताया। और इसने ये भी बताया कि निम्न ऊर्जा से उच्च ऊर्जा में कोई जाता है तो इलेक्ट्रॉन ऊर्जा का अवशोषण करता है और उच्च ऊर्जा से निम्न ऊर्जा में आता है तो ऊर्जा का उत्सर्जन करता है। ये भी सब बताया, लेकिन फिर भी देखो इसके बारे में क्या चीज़ तो सही है और क्या गलत है। ये निश्चित है कि Rutherford Bohr model, Rutherford model से बोर मॉड, बोर का परमाणु प्रतिरूप अधिक विकसित था। भाई ये तो निश्चित है क्योंकि रदरफोर्ड से अच्छा है बताया, जो सही भी बताया। इसके द्वारा परमाणु के रेखीय स्पेक्ट्रम तथा स्थायित्व की व्याख्या की जा सकती है, क्योंकि रदरफोर्ड के मॉडल से यह संभव नहीं था, इसके मॉडल से संभव है। इस मॉडल में से, इस मॉडल में भी कुछ प्रमुख कमियाँ पाई गई जो निम्न प्रकार। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल कमी की बात करते हैं, अधिक इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु प्रतिरूप को इस मॉडल से नहीं समझा जा सकता, क्योंकि जिनमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं ये हाइड्रोजन के लिए विद्यमान है, हाइड्रोजन मॉडल को समझा पा, यानी कि हाइड्रोजन के रेखीय स्पेक्ट्रम को समझा पा रहा है। हाइड्रोजन से जिनमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हैं उनके मॉडल को ये भी समझाने में असमर्थ रहा है, ये भी इस बोर मॉडल की कमी रही है। तो इस बात को भी आप दिमाग में रखें कि बोर मॉडल की ये कमी, यानी कि जिनके अंदर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हैं उनको इस मॉडल द्वारा समझाया नहीं जा सकता, इसके द्वारा स्पष्ट नहीं किया जा सकता। यानी ये मॉडल ओनली फॉर जिसमें एक इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन है, जैसे कि हीलियम प्लस में एक इलेक्ट्रॉन है, जैसे कि लिथियम प्लस टू में एक इलेक्ट्रॉन है। ये सब एक इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है। हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होता है, हीलियम प्लस वन में एक ही इलेक्ट्रॉन है और लिथियम प्लस टू में एक इलेक्ट्रॉन है। यानी कि जिनमें एक इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको समझाने में ये समर्थ रहा है, और जो नहीं, इनमें मतलब इलेक्ट्रॉन एक से ज़्यादा है उनके मॉडल को ये समझा नहीं सकता, उनके स्पेक्ट्रम को ये नहीं समझा सकता। तो पहला इसका यही दोष पाया गया। बात करते हैं इसके सेकंड दोष के ऊपर। तो सेकंड दोष है कि उच्च भेदन क्षमता वाले उपकरणों से देखने पर पता चलता है कि परमाणु का रेखीय स्पेक्ट्रम एक से अधिक लाइनों में बटा। इसको अपन परमाणु के स्पेक्ट्रा में पढ़ेंगे, अलग-अलग साइंटिस्टों ने इसके अलग-अलग बारे में बताई, अपन इसके बारे में पढ़ेंगे कि जो इसने एक स्पेक्ट्रम बताया है वो आगे जाके एक ही लाइन का जो स्पेक्ट्रम है ऐसे ऐसे लाइमन, बामन, पाशन, ब्रेक, फुंड ऐसे ऐसे काफ़ी सारी ये यूं यूं बनेगा। और फिर लाइफ में आगे चल के इसको देखते हैं तो अपने को कुछ जैसे जैसे ग्राफ होते हैं ना, ग्राफ ऐसे आपने देखा होगा ऐसे ऐसे करके यूं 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 आपकी लाइफ में भी ऐसे ऐसे ग्राफ चलते हैं, यूं ऐसे तक पहुंच जाते हैं अपन इसके पीक एन एम आर वगैरह तक, है ना। और आपको पता है ये जो लाइन होती है वो, वो यूं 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 चलती है तब तक जीवन है, सीधी हो गई ख़त्म। इट मीन्स विथ यू और विदाउट यू, ठीक है, समझ गए बात को। तो आगे जाके इसको बहुत कुछ अच्छी टेक्नोलॉजी में पढ़ने वाले हैं। तो कहने का मतलब था कि इसने जो एक स्पेक्ट्रम बताया, एक लाइन बताई है, वो लाइन ही आगे अलग-अलग मतलब सात चीज़ों में या अलग-अलग बहुत अलग-अलग पट्टिकाओं में बटेगी, जिनकी श्रेणियां हैं वो अपन इलेवेंथ में पढ़ेंगे, वो चीज़ें यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो जिसका कारण बोर मॉडल स्पष्ट नहीं कर सकता, यानी कि आगे जाके ये देखने को मिलता है उच्च भेदन क्षमता पे, तो बोर मॉडल के पास इसका कोई जवाब नहीं है कि ऐसा क्यों हुआ, ये लाइनें ऐसे क्यों विभक्त हुई और क्यों नहीं हुई, और इनकी क्या-क्या श्रेणियां हैं, क्या-क्या कलर है, नहीं है, ये सब सवालों के जवाब बोर मॉडल के पास नहीं थे। यानी कि ये सब कमियां आज के एडवांस मॉडल के हिसाब से तो बोर मॉडल फेल है। हालांकि इसके बाद आने वाले मॉडल भी फेल है। अब जाके तो क्वांटम यांत्रिक तक अपने ये परमाणु सिद्धांत जो है वो महर्षि कणाद से लेके अपन क्वांटम यांत्रिक तक पहुंच जाएंगे ये सिद्धांत के। अब बात करते हैं इसके तीसरे गुण पे। इसकी तीसरा क्या दोष था, यह परमाणु द्वारा रासायनिक बंध बनाकर अणु बनाने की प्रक्रिया को स्पष्ट नहीं करता। यानी कि इस मॉडल में ये नहीं बताया गया, सिर्फ परमाणु की संरचना के बारे में तो बता दिया, लेकिन इसने ये स्पष्ट नहीं किया, जैसे डाल्टन वगैरह ऐसे कुछ बताते थे कि जैसे आज अपन जानते हैं कि कोई इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, कोई इलेक्ट्रॉन देता है, यानी कि ये नेचर इसने इतना बताया कि नाभिक है जो केंद्र में होता है और इसके चारों तरफ निश्चित त्रिज्या में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं, एक ऊर्जा निश्चित होती है, ये सब बताया।
लेकिन कौन सा परमाणु किस प्रकार के परमाणु से संयोग करेगा और किस प्रकार से अभिक्रिया करके कोई यौगिक का निर्माण करेगा, यानी कि ये रासायनिक बंध, यानी कि जो आज अपन पढ़ते हैं कि चलो मान लिया हमने पढ़ा कि एक क्लोरीन परमाणु दूसरे क्लोरीन परमाणु के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन का साथ जा करके सी एल टू बना रहे हैं, लेकिन इस प्रकार के इस, इसने ये संबंध नहीं किया। हमने खूब सारे बॉन्ड पढ़े हैं, यानी कि कोई भी दो परमाणुओं के बीच का जो बॉन्ड है, केमिकल बॉन्ड बोलते हैं इसको, इसको क्या बोलते हैं, केमिकल बॉन्ड बोलते हैं, रासायनिक बंध बोलते हैं। रासायनिक बंध का मतलब यही है कि कोई भी दो परमाणु आपस में जिस अट्रैक्शन से, जिस आकर्षण से बंधे हुए हैं, एक दूसरे के साथ अपनी लाइफ गुजार रहे हैं, वो रासायनिक बंध कहलाता है अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो बोर मॉडल इस प्रकार के रासायनिक बंध की कोई व्याख्या नहीं कर सका, ऐसा आगे जाके पता चलता है, ठीक है। फिर आगे अपन देखते हैं इसकी कुछ और सारी कमियां। तो परमाणु की संरचना ज्ञात करने, ये तीन इसकी मुख्य कमियां थी। अगर बोर मॉडल की कोई कमी पूछे तो तीनों कमियां आपको बतानी है, ठीक है। परमाणु की संरचना ज्ञात करने के साथ साथ अनेक प्रकार के तत्वों की भी खोज हो रही थी, क्योंकि जब परमाणु की संरचना चल रही थी तो पूरी पीरियोडिक टेबल ज्ञात नहीं थी, साथ साथ में और भी तत्वों की खोज जारी थी। इन तत्वों के प्रतीक, परमाणु संरचना तथा विशेष गुणों को स्पष्ट रूप से पहचानना भी गया, यानी कि तब तक और ज़्यादा थोड़ी सी मॉडिफाई होने लगे एटम, इनके एलिमेंट्स। अब तक ये तो ज्ञात हो चुका था कि सभी पदार्थ तत्वों के परमाणु से ही बनते हैं, यानी कि ये बात तो सिद्ध हो ही गई थी कि भाई सभी जो पदार्थ होते हैं वो इन तत्वों के परमाणु से मिलते हैं। यानी कि कोई भी पदार्थ, जैसे एच सी एल भी एक पदार्थ है, एक कंपाउंड है, तो एच सी एल भी क्लोरीन और हाइड्रोजन के तत्वों के परमाणु से, भाई क्लोरीन एक तत्व है, क्लोरीन का एक परमाणु, क्लोरीन तत्व का एक छोटा सा परमाणु जो सी एल है वो क्लोरीन परमाणु है, है ना। तो ये तो समझ में आ ही गया था। इन तत्वों से संबंधित जानकारियों को व्यवस्थित करने का प्रयास किया गया था, यानी कि ये सब जो अब तक की जो जानकारियाँ मिली हैं इन सबको केस में इनको एक व्यवस्थित तरीके से इनकी जो जानकारी जुटा पाने का हमारा सपना था वो अब साकार होने लगा था। और ये जो मैंने आज आपको बोर मॉडल की जो तीन कमियां बताई हैं वो सिर्फ आपको तीन कमियां ही बोर मॉडल के याद करनी है, जैसे आपने रदरफोर्ड में भी तीन कमियां याद करे थे, ठीक है। अब आपको ये चैप्टर, इसके आगे का जो पार्ट था वर्गीकरणों की, तत्वों की वर्गीकरण, अवसानी, ये वो फलाना, ये अपन पहले ही पढ़ चुके हैं। ये चैप्टर का शुरू का पार्ट बच रहा था जो आज ख़त्म हो गया है। अब अपन इस चैप्टर का कंप्लीट टेस्ट लेंगे और आई होप कि आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा, और जिनके नहीं आया वो पूछते भी रहे हैं, और जिनके अभी भी नहीं आया वो मतलब पूछें, डिस्कस करें और इस चैप्टर को अच्छे समझें। ये चैप्टर आपको पता है, ये चैप्टर आपका नाइन्थ से भी रिलेटेड था और ये चैप्टर आगामी आने वाले फ्यूचर से भी रिलेटेड है। चाहे आप साइंस लो या साइंस ना लो, ये तो एक जनरल साइंस का पार्ट है, ये तो आप कुछ भी लो आपकी लाइफ में, जब भी आप कोई भी कंपटीशन एग्जाम दोगे तो इस चैप्टर में से बहुत सारे क्वेश्चन घूम फिर के आने वाले हैं, इस बात का ध्यान रखना। तो इस चैप्टर को थोड़ा हल्के में ना लें, यानी कि ये चैप्टर आपकी लाइफ में ज़रूर आएगा, चाहे भले आप सब्जेक्ट आगे जाके कोई सा भी लो। और अगर साइंस लेते हो तो इलेवेंथ में ये चैप्टर अच्छे से आ जाएगा आपके, और इसको और अपन आगे से पढ़ना शुरू करेंगे। लेकिन जब तक ये यहाँ तक का मामला सेट नहीं है, यहाँ तक का मामला समझ में नहीं आया, तो फिर आगे थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो अब आप लॉकडाउन है, घर पे टाइम मिलता है, जब भी जितना टाइम मिले आपको, टाइम तो पूरा ही है वैसे, तो जब भी आपके पास पेरेंट्स आपको फ़ोन प्रोवाइड कराते हैं तो आप उससे निश्चित रूप से ये देखें, समझें और नोट्स भी उतारें, साथ-साथ काम कंप्लीट करें और समझने की कोशिश करें। देखो हम चाहते ही हैं कि आपको समझाएं, बाकी तो आपको सीधे फोटोकॉपी मतलब पेज भेज देते, बोले इनको लिखो याद करो, ऐसे भी सीधा बोल देते, लेकिन मेहनत इसलिए कराई जाती है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए, क्योंकि साइंस है ये, इसको समझना ही ज़रूरी होता है। मेन इसका मकसद है समझना, और ये आपको समझ में आना चाहिए, बाकी आपकी मर्ज़ी, ठीक है। Thank you.